हलो फ्रेंज्स मैं हो संध्या सागत है आपका सेल की रसोई में आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स एक नही रेश्पी तो विडियो हम तक जरूर देखिएगा आई होप आपको जरूर पसंद आएगा और अगर आज की रेश्पी पसंदा है फ्रेरेंस तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजेगा और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो सस्प्राइब करना बिल्कूल मत बुलिएगा तो चलिए फिर बनाना इस्टार्ट करते हैं आज हम बना रहे हैं फ्रेंड्स प्रेसर कूकर में चावल तो आज हम देड़ किलो चावल प्रेसर कूकर में बनाएंगे कई बार होता है कि पानी का सही माप पता नहीं होता तो जिससे क्या होता है कि चावल जो है अच्छे से नहीं बन पाता कई बार कच्छा रह जाता है कई बार ओभर कुक हो जाता है तो अगर आप प्रेसर कुकर में चावल कभी नहीं बनाए है तो आप अराम से बना लीजिएगा इस वीडियो को देखने के बाद में तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं यहां मैंने लिया है फ्रेंस देर किलो तो मैंने वही चावल लिया है आप जो अपने घर में खाते हैं वही चावल ले लिजिएगा तो सबसे पहले हम क्या करेंगे फ्रेंस की एक बड़ा बरतन लेंगे और उसमें हम पूरा चावल को अच्छे से नापके डालेंगे तो जैसे कई बार होता है कि बहुत से घरों म एक किलो चावल बनता है देड़ किलो चावल बनता है लेकिन आपको पानी का सही माप पता नहीं होता कि देड़ किलो चावल में हम कितना पानी डाले या एक किलो चावल में कितना पानी डाले तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि चावल को किसी भी बरतन से नाप लेना है तो जैसे ये 1.5 kg चावल है तो इसे हम एक गिलास से नाप लेंगे तो आप कोई भी गिलास ले लीजिएगा तो ये देखिए एक गिलास ये चावल हुआ है तो ऐसे हम नाप लेंगे पूरा कि टोटल चावल हमारा कितना है मतलब 1.5 kg चावल में कितना गिलास चावल हो रहा ह तो नापेंगे आप तभी आपका चावल अच्छ से बन पाएगा क्योंकि पानी भी नापके डालना है तो चावल आप नापेंगे तभी आपको पानी का माप पता चलेगा तो यह देखिए यह दूसरा गिलास में डाल रही हूँ तो दो गिलास यह चावल हुआ अब चलिए तिसरा गिलास में डालेंगे इसके बाद देखते हैं कि टोटल ये कितना गिलास चावल होता है तो जब भी आप घर पर बनाएं तो पहले आप चावल को नाप लीजिएगा जैसे आपको पता होगा कि हमारे घर में 1 किलो चावल बनता है या 1.5 किलो बनता है या 2 किलो बनता ह तो ये देखिए ये तिसरा गिलास चावल हुआ उस बरतन में मैंने तीन गिलास चावल डाला अब बाकी ये देखिए ये आधा गिलास हुआ है मतलब साड़े तीन गिलास चावल हमारा हुआ है ये देखिए आधा है ये इसे भी उसमें डाल देंगे और इसके बाद चावल क हम एकदम अच्छे से धो लेंगे तो प्रेसर कुकर में जब भी चावल बनाए तो चावल को कम से कम तीन बार अच्छे से धोना है एकदम हाथ से रगड के जब तक इसमें साप पानी ना निकले तब तक चावल को अच्छे से हमें धोना है तो साड़े तीन गिलास चावल है अब इसका पानी, मैं आपको बताऊंगी कि कितना पानी हमें डालना है ता कि हमारा जो चावल है वो एक दम अच्छे से बन जाए ने कच्छा रहे, ना ओवर कूखो, मतलब ना गीला हो तो एक दम अच्छे से बन जाए तो चलिए सबसे पहले तो हम चावल को दो लेंगे तो चावल को पानी में डालके फुलने के लिए हमें नहीं छोड़ना है बस पानी डालते जाईए और इसे फटा फट से धोते जाईए तो चलिए पानी को हम गिरा देंगे और उसके बाद दूसरा पानी इसमें डाल लेंग तो ऐसे करके मैंने दो तीन बार मैंने धोया और यह तीसरा बार है तीसरा बार मैंने पानी डाला तो पानी साप निकला तो पानी फिर से गिरा देंगे अब लेंगे हम प्रेसर कुकर क्योंकि हम प्रेसर कुकर में चावल बना रहे हैं इसलिए हमें प्रेसर कुकर चाहिए बहुत सी वीडियो अपने चैनल पे डाली है फ्रेंड्स बहुत सारे नाप के मतलब मैंने चावल बनाया है और दो गिलास तीन गिलास एक गिलास आपको जितना भी बनाना होगा आप वीडियो देख सकते हैं मेरे चैनल पे जाके तो सबसे पहले हम पूरा चावल इसमें डाल देंगे तो मैंने बहुत से वीडियो में बताया है कि ये तीन लीटर वाला कोकर है तो तीन लीटर वाला कोकर में चार गिलास चावल अराम से बन जाता है जो मैंने गिलास लिया है उस साइच के गिलास से चार गिलास चावल बनता है इसमें उस से ज़्यादा चावल इसमे हमें पानी डालना है नाप के, कूकर में चावल बनाना बहुत असान है, अगर आप एक बर बना लेंगे, तो फिर आप हमेशा प्रेसर कूकर में ही चावल बनाएंगे, इससे क्या होता है, फ्रेंज की गैस की बहुत बचत हो जाती है इससे, और समय भी कम लगता है, खाना पानी डालेंगे 5.5 गिलास, तो चलिए नाप के हम पहले उसी गिलास से पानी डालेंगे, जिस बरतन से आप चावल नाप करिएगा, उसी बरतन से आप पानी डालिएगा, अलग बरतन से पानी मत डालिएगा, तो पूरा चावल ऐसे मैं डाल देती हूं अच्छे से, ताकि थोड़ा भी बेस्ट न हो तो पूरा चावल डाल दिया अब चलिए पानी डाल देते हैं तो इसमें हम साड़े पांच गिलास पानी फटा फट से नाप के डाल देते हैं उससे ज्यादा पानी हमें इसमें नहीं डालना है ना कम डालना है साड़े पांच गिलास पानी हमें डा कि कितना चावल के लिए गैस का फ्लेम कैसा रखना चाहिए कितना सीटी लगाना चाहिए कितना पानी डालना चाहिए तो चलिए पानी डाल देते हैं तो ऐसे फूल भर भर के हमें साड़े पांच गिलास पानी डालना है पांच गिलास पूरा और फिर आधा गिलास डालेंगे और इसके बाद हमें एक CT लगानी है एक CT से ज़्यादा हमें नहीं लगाना है एक सीटी से ज़्यादा आप लगाएंगे तो फिर चावल जो है वो ओबर कुक हो जाएगा तो जब भी आप प्रेसर कुकर में चावल बनाएं और गैस के उपर चड़ाएं तो आप कहीं भी रखें थोड़ा ध्यान रखिएगा कि सीटी जब आए तो आप तुरंट गैस को बंद कर दीजिएगा अब यह नहीं कि आप गैस तक पहुंचे तब तक दो तीन सीटी आ गई तो इससे क्या होगा कि चावल जो है ओबर कुक हो जाएगा तो कई लोग सीकायद करते हैं कि चावल हमारा गीला हो जाता है या फिर चावल मारा कच्चा हो जाता है तो आप सही नाप से और सही फ्लेम रखेंगे गैस का तो आपका चावल कभी कच्चा नहीं होगा ना ज्यादा पकेगा तो चलिए पानी मैंने पूरा डाल दिया अब इसका धक्कन लगा देंगे फटा-फट से और उसके बाद गैस के उपर चढ़ा देंगे आप देखेगे कि 10 से 15 मिनट के अंदर हमारा चावल जो है वो बन कर तयार हो जाएगा बिल्कुल टाइम नहीं लगता तो चलिए गैस ओन कर लेते हैं अब प्रेसर कुकर चढ़ा देंगे इसके उपर गैस का फ्लेम मैंने एकदम तेज रखा है आप देख रहे होंगे तो तीन गिलास से उपर जब भी चावल बनाए तो गैस का फ्लेम हमें हाई रखना है और तीन गिलास से नीचे बनाए एक गिलास दो गिलास इस तरह से बनाए तो गैस का फ्लेम हाई से थोड़ा कम रखना है हमें मतलब मेडियम रखना है तो गैस का फ्लेम मैंने हाई कर दिया एक सीथी लगने देते हैं फ्रेंड्स इसके बाद तुरंध हम गैस को बन कर दें और कूकर को अपने आप से ठंडा होने देंगे जब कूकर अपने आप से ठंडा हो जागा तभी हमें खोलना है इसके पहले हमें नहीं खोलना है तो ऐसे सीटी उठा के देख लीजिएगा तो चलिए ढकन खोल के देखते हैं और यह देखिए फ्रेंड्स हमारा डेड़ किलो क चावल बन कर तैयार हो गया, 10 मिनट लगा और ये चावल एकदम अच्छ से बन कर तैयार हो गया, ना ये ज़्यादा पका है, ना ज़्यादा कच्चा है, एकदम परफिक्ट चावल बन कर तैयार हुआ है, जैसा हम खाते हैं, बिल्कुल वैसा ही बन कर तैयार हुआ है, तो आ आप हमेशा इसी तरह से बनाएंगे इसके बाद धक्कन को ऐसे ऊपर से रख दीजिएगा दो चार मिनट के लिए उसके बाद आप चावल को सर्व कर सकते हैं और यह देखिए अगर फ्रेंस चावल हमारा एकदम अच्छे से बन गया कोई ताम जाम नहीं है एकदम अराम से आ पसंद आए और अगर आज की रेस्पी पसंद आए फ्रेंस तो विडियो को जरूर लाइक कर दिजेगा और जो फ्रेंस चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब करना बिलकुल मत भूलिएगा फ्रेंस तो चलिए फिर मुलाकात होगी एक नई रेस्पी के साथ एक नए विडिय हुआ है अजयो में